जय हिंद साथियों, welcome to self study classes with sumit jain YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, एमपी टेट वर्ग तीन की टेस्ट सीरीज चालू हो चुकी है, तो सभी लोगों को इस चैनल से जुड़ जाना है, चैनल वीडियो को लाइक करना है, पूरा वीडियो जरूर देखना है, ठीक है। आज हम पर्यावरण का टेस्ट क्रमांक एक लेकर आए हैं जो कि बेहद महत्वपूर्ण है आपके लिए। पर्यावरण जो कि वर्ग तीन एग्जाम में जरूर पूछी जाएगा, ठीक है। तो इसके प्रश्न जो है आपको टेस्ट लगाना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और ये टेस्ट जो है आपको निरंतर जारी रखेंगे। ये फर्स्ट है, सेकंड भी आएगा। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को सभी लोगों को दबा देना है, ठीक है, और वीडियो को लाइक जरूर करना है। आपको बताना है निम्नलिखित बहुपक्षीय सम्मेलन में से कौन सा स्थायी कार्बनिक प्रदूषक से मानव स्वास्थ्य और पर्यावरण की रक्षा करने के लिए है। तो जल्दी से आपको बताना है, बहुपक्षीय सम्मेलन हमेशा पूछे जाते हैं। तो ये चार विकल्प हैं, जल्दी से कमेंट में लगे अगर आपसे बनता है तो इसका सही उत्तर देखते हैं। उत्तर हो जाएगा दोस्तों स्टॉकहोम सम्मेलन, यानी कि जो विकल्प नंबर बी है वो इसका सही हो जाएगा। विकल्प नंबर बी, स्थायी कार्बनिक प्रदूषक से मानव स्वास्थ्य और पर्यावरण की रक्षा करने के लिए सम्मेलन हुआ था, स्टॉकहोम सम्मेलन, याद रख लेना है, ठीक है। अगला प्रश्न है, मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड किसका रजिस्टर है? जल्दी से बताएं। पर्यावरण दोस्तों आप आसान मत समझना, पर्यावरण के बहुत ही जो है कठिन प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। तो मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड किसका रजिस्टर है, जल्दी से लिखें अगर आपको पता है तो। उत्तर इसका सही हो जाएगा दोस्तों, वो हो जाएगा विकल्प नंबर सी, मानव जनित गतिविधियों के तहत खतरे में जलीय स्थान, ठीक है, से संबंधित है कौन सा, मॉन्ट्रिक्स रिकॉर्ड। सभी को याद रख लेना है, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है, वन्यजीव संरक्षण के क्षेत्र में अदम्य साहस दिखाने वाले को कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? जल्दी से बताओ। ये चार पुरस्कार हैं और चार पुरस्कार में से आपको बताना है कि अदम्य साहस दिखाने वाले को कौन सा पुरस्कार दिया जाता है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा दोस्तों इसको अमृता देवी। अमृता देवी यानी जो विकल्प नंबर सी है वो इसका सही हो जाएगा। अमृता देवी पुरस्कार दिया जाता है वन्यजीव संरक्षण में अदम्य साहस दिखाने वाले के लिए, ठीक है, याद रख लेना है। इसकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिलेगी। टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ने के लिए आपको सर टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करना है और टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करके उसमें सर्च करना है आईएएस स्टडी ट्रिक, ठीक है। अगला प्रश्न है, दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान हमेशा पूछा जाता है एग्जाम में। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर यानी जो विकल्प नंबर एक है वो सही है। दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान है जम्मू कश्मीर में, ठीक है। नेक्स्ट है, समताप मंडल की ओजोन गैस की परत की मोटाई किस इकाई में मापी जाती है? जल्दी से बताओ। ओजोन गैस आप सभी लोग समझते हैं, सोलह सितंबर को ओजोन जो है दिवस मनाते हैं, ओजोन दिवस, और ओजोन गैस से क्या करती है, जो सूर्य से पराबैंगनी किरणें आती हैं उनको हानिकारक जो किरणें हैं उनको रोकती है ओजोन गैस। और इसकी जो परत की मोटाई है वो किस इकाई से मापी जाती है? तो इसका सही उत्तर होगा विकल्प नंबर बी, डॉब्सन इकाई। रट लेना मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जाएगा ओजोन गैस की परत मोटाई किस इकाई से मापी जाती है, तो इस इकाई को कहा जाता है डॉब्सन इकाई। ठीक है, याद रखो ओजोन परत की खोज हुई थी 1913 में, फ्रेंच वैज्ञानिक चार्ल्स फेब्रे और हेनरी बिस्सोन ने की थी, तो ये चीज भी आपको याद रखनी है। ठीक है, अगला प्रश्न है कार्टाजेना प्रोटोकॉल किसके सुरक्षित उपयोग, स्थानांतरण और हैंडलिंग के बारे में है? तो जल्दी से लिखें, कार्टाजेना जो प्रोटोकॉल है ये किसके उपयोग, स्थानांतरण और सुरक्षित हैंडलिंग के बारे में है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा संशोधित जीव, संशोधित जीवित जीव, यानी कि जो विकल्प नंबर सी है वो सही हो जाएगा। कार्टोजेना प्रोटोकॉल है विकल्प नंबर सी, यानी संशोधित जीवित जीव से सुरक्षित उपयोग, स्थानांतरण और हैंडलिंग के बारे में ये जो है प्रोटोकॉल माना जाता है कार्टाजेना। ठीक है, प्रोटोकॉल जो है 29 जनवरी दो हज़ार 2000 को हस्ताक्षरित हुआ और 11 सितंबर 2003 से लागू हो गया था। तो आपको आपसे पूछा जाएगा कि क्रोटोजोना जो प्रोटोकॉल है कब से लागू हुआ, तो आपका उत्तर होगा 2003 से। ठीक है, नेक्स्ट है रेड डेटा बुक किन खतरे में स्थित प्राणियों की लिस्ट है, जल्दी से बताओ। जानवर, पेड़, फुंगी, केवल एक, केवल एक, दो, केवल दो या केवल तीन, जल्दी जल्दी से बताओ। उत्तर क्या हो जाएगा? तो उत्तर हो जाएगा दोस्तों ये तीनों, जानवर, पेड़ और फुंगी, इन सभी जो है जो खतरे में है उनसे संबंधित ये रेड डेटा बुक है। ठीक है, अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटोकॉल उसके मुद्दे से सही संबंधित नहीं है? तो आपको बताना है उन्नीस सौ सतासी का मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, इसका उद्देश्य ओजोन क्षयकारी पदार्थ, उन्नीस सौ उन्यासी का बॉन सम्मेलन प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण, उन्नीस सौ नवासी का बासेल सम्मेलन ट्रांस बाउंड्री आंदोलन, परागमन हैंडलिंग और रहने वाले संशोधित जीवों के उपयोग का विनिमय, और उन्नीस सौ अंठानवे का रॉटरडैम सम्मेलन कुछ खतरनाक रसायन और कीटनाशकों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में सहमति। तो आपको बताना है कौन सा संबंधित नहीं है, कौन सा सुमेलित नहीं है। तो उत्तर हो जाएगा सी, उन्नीस सौ नवासी का बासेल सम्मेलन, ये जो है इससे सम्मिलित नहीं है, तो याद रख लेना है। बाकी आपसे पूछा जाएगा उन्नीस सौ सतासी का मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, ये संबंधित है ओजोन क्षयकारी पदार्थ से, याद रख लेना है। उन्नीस सौ उन्यासी का बॉन सम्मेलन प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण से संबंधित है। उन्नीस सौ अंठानवे का रॉटरडैम सम्मेलन कुछ खतरनाक रसायन और कीटनाशकों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से सहमति से संबंधित है। तो यहां पर विकल्प नंबर सी इसका सही होगा। अगला हमारा प्रश्न है शेर की पूंछ वाला मकाक किस वन्य जीव रिजर्व में पाया जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जल्दी से आपका उत्तर क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा दोस्तों नीलगिरी।
नीलगिरी यानी कि जो विकल्प नंबर एक है वो इसका सही हो जाएगा। और ये दुर्लभ प्राणी है शेर की पूंछ वाला मकाक और ये नीलगिरी में पाया जाता है, तो आप सभी को याद रखना है। अगला प्रश्न है, और ये क्लास निरंतर चलती है दोस्तों, निरंतर चलेंगी और आप लोगों को वीडियो को लाइक और शेयर बस कर। नाइट्रोजन चक्र में मिट्टी नाइट्रेट्स को मुक्त नाइट्रोजन में किसके द्वारा बदल दिया जाता है? जल्दी से कमेंट में लिखना है। नाइट्रोजन चक्र में मिट्टी नाइट्रेट्स को मुक्त नाइट्रोजन में किसके द्वारा बदल दिया जाता है? तो इसका सही उत्तर होगा डीनाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया। डीनाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया के द्वारा जो है बदल दिया जाता है। तो आपको याद रख लेना है, नाइट्रोजन चक्र में मिट्टी नाइट्रेट्स को बदल दिया जाता है डीनाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया द्वारा। अगला हमारा प्रश्न है, सल्फर डाइऑक्साइड के प्रदूषण का जैविक सूचक क्या है? जल्दी से बताओ, सल्फर डाइऑक्साइड के प्रदूषण का जैविक सूचक हमें बताना है, तो सभी लोगों को कमेंट में लिखना है उत्तर क्या हो जाएगा। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों काई। काई जो है सल्फर डाइऑक्साइड के प्रदूषण का जैविक सूचक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, विकल्प नंबर एक इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, पानी के फर्न, अजोला और साइनोबैक्टीरियम अन्नाबेना के बीच संबंध है, क्या संबंध है? सहजीवी, पारस्परिक परजीविता या फिर आद्य सहयोग। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको कठिन जरूर लग रहे होंगे लेकिन पूरा वीडियो जरूर देखें क्योंकि ये शब्द और ये नाम आपने नहीं सुने हैं इसलिए आपको कठिन लग रहे होंगे। लेकिन पानी के फर्न और अजोला साइबैक्टीरियम अन्नाबेना के बीच संबंध है तो वो सहजीवी का संबंध है, यानी कि जो विकल्प नंबर एक है वो इसका सही हो जाएगा। ठीक है, पर्यावरण वर्ग तीन से संबंधित आसान प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट और मोस्ट गहराई से आपको पढ़ना है। निम्नलिखित में से कौन सा मूंगा चट्टान का क्षेत्र नहीं है? कंपटीशन बहुत भयंकर है इसमें। कौन सा मूंगा चट्टान का क्षेत्र नहीं है? मन्नार की खाड़ी, खंबात की खाड़ी, लक्षद्वीप या अंडमान निकोबार। जल्दी जल्दी से कमेंट में लिखो अगर आपको पता है तो इसका उत्तर हो जाएगा खंबात की खाड़ी। जी हाँ दोस्तों, विकल्प नंबर बी जो है वो इसका सही हो जाएगा। यहाँ जो है मूंगा चट्टान का क्षेत्र नहीं है। और खंबात की खाड़ी की बात करें तो यहाँ पर नर्मदा नदी जो है गिरती है, तो सभी को याद रख लेना है, है ना। आपसे पूछा जाएगा नर्मदा नदी कहां पर गिरती है, तो वो गिरती है खंबात की खाड़ी जो कि गुजरात में है, गुजरात के निकट है। भारत में मूंगा चट्टान की चार जगहें हैं, वो देखो, मन्नार की खाड़ी, लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार द्वीप समूह और कच्छ की खाड़ी। ठीक है, ये आपको याद रख लेना है, ये मूंगा चट्टान की चार जगहें हैं भारत में। विश्व का सर्वाधिक प्रति व्यक्ति कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जक है, तो जल्दी बताओ, कतर, संयुक्त राज्य अमेरिका, चीन या फिर भारत। ये चार विकल्प में से जल्दी से चुनो। तो सर्वाधिक जो कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जित होता है तो वो होता है कतर, यानी कि जो विकल्प नंबर एक है वो सही होगा। कतर दुनिया का प्रति व्यक्ति सबसे कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जक देश माना जाता है, तो याद रख लेना है। ठीक है, निम्न में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? Methane, nitrous oxide, sulphur hexafluoride या फिर कार्बन मोनोऑक्साइड। तो आपको बताना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब ग्रीन हाउस तो आप समझते होंगे, ग्रीन हाउस प्रभाव आपको पता होगा और ग्रीन हाउस गैसों के बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। तो उत्तर होगा कार्बन मोनोऑक्साइड, यानी कि जो विकल्प नंबर डी है वो सही हो जाएगा। कार्बन मोनोऑक्साइड एक ग्रीन हाउस गैस नहीं है, तो याद रख लेना है। अगला आपका प्रश्न है दोस्तों, निम्न में से कौन सा कथन गलत है? तो जल्दी से बताओ। फोटोकेमिकल धुंध में हमेशा ओजोन होता है। कार्बन मोनोऑक्साइड का जहरीला प्रभाव ऑक्सीजन की तुलना में हीमोग्लोबिन के लिए अधिक से अधिक आकर्षक है। लीड ऑटोमोबाइल से निकास का सबसे खतरनाक धातु प्रदूषक है, इनमें से कोई नहीं। तो सभी लोगों को उत्तर बताना है, तो इनमें से कोई नहीं, कोई भी ऐसा विकल्प नहीं है जो गलत है, यानी कि सही विकल्प जो है सही है, तो आपको याद रखना है। अगला हमारा प्रश्न है, इकोलॉजी शब्द किसने प्रतिपादित किया है? जल्दी से आपको बताना, इकोलॉजी शब्द किसने प्रतिपादित किया है? तो उत्तर हो जाएगा दोस्तों अर्नेस्ट हैकल। अर्नेस्ट हैकल मतलब जो विकल्प नंबर डी है वो सही हो जाएगा। इन्होंने इकोलॉजी शब्द का जो है प्रतिपादन किया है और इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिलेगी, जो भी नए साथी हैं उनको मैं बता दूं। अगला प्रश्न है, इकोटोन में जो प्रजातियां प्रचुर मात्रा में पाई जाती हैं क्या कहलाती हैं? जल्दी से बताओ। एज प्रजातियां, क्रिस्टोन प्रजातियां, एंडेमिक प्रजातियां, फोस्टर प्रजातियां, जल्दी जल्दी से बताना है। सेल्फ स्टडी क्लासेस में दोस्तों आपको लाइव क्लासें मिलेंगी बहुत सारी, तो यूट्यूब में सर्च करें self study classes with sumit jain, पर्यावरण बाल विकास वर्ग तीन की संपूर्ण तैयारी आपको वहां मिलेगी। एज प्रजातियां, एज प्रजातियां यानी जो विकल्प नंबर एक है, इकोटोन में जो प्रजातियां प्रचुर मात्रा में पाई जाती हैं उन्हें कहा जाता है एज प्रजातियां। सभी को याद रख लेना है, ठीक है। साइबेरियन सारस किस नेशनल पार्क में आता है? जल्दी से कमेंट में लिखो, साइबेरियन सारस, साइबेरियन सारस किस नेशनल पार्क में आता है? सभी लोग बताएंगे। तो उत्तर होगा केवलादेव, केवलादेव नेशनल पार्क में आता है साइबेरियन सारस। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रख लेना है, ठीक है। और जो है इसे विश्व धरोहर सूची में भी शामिल किया गया है केवलादेव को। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान हमेशा पूछा जाता है, उत्तर प्रदेश में है दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। जिम कार्बेट कहां पर है? उत्तराखंड में है, ये भी हमेशा पूछा जाता है, तो सभी को याद रख लेना है। चट्टानों के कितने प्रकार होते हैं? जल्दी से लिखें। टॉप तीस प्रश्न आपके हैं, तीस में से तीस प्रश्न आपको मिलने चाहिए पर्यावरण में। तो टारगेट हमारा है तीस में से तीस चट्टानों के कितने प्रकार हैं? तो तीन प्रकार हैं, यानी कि जो विकल्प नंबर सी है वो सही हो जाएगा। कौन कौन सी है? आग्नेय शैल, अवसादी और रूपांतरित या कायांतरित शैल कहा जाता है। तो जो चट्टानें होती हैं वो तीन प्रकार की होती हैं, सभी को रट लेना है, याद कर लेना है, ठीक है। और टेलीग्राम ग्रुप से सभी भाइयों को जुड़ना है, वहां पर आपको पूरे के पूरे नोट्स फ्री में मिलेंगे, है ना। भारत में सबसे ज्यादा टाइगर रिजर्व किस प्रदेश में है? तो जल्दी से आपका उत्तर होना चाहिए मध्य प्रदेश, यानी कि जो विकल्प नंबर डी है वो सही हो जाएगा। दो हज़ार उन्नीस में से टाइगर स्टेट का जो दर्जा था वो वापस ले लिया था, लेकिन फिर से वापस कर दिया गया है। मतलब मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट के नाम से ही जाना जाएगा। भारत में सबसे ज्यादा टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश में भारत के सर्वाधिक वन्य जीव अभ्यारण्य नेशनल पार्क है, तो आपको याद रख लेना है। इस प्रकार से भी आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा। अर्थ आवर किसके द्वारा मनाया जाता है? जल्दी से कमेंट में लिखना है। यूनेस्को, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ, संयुक्त राष्ट्र या U N I U C N. जल्दी जल्दी लिखें। अर्थ आवर किसके द्वारा मनाया जाता है? तो उत्तर हो जाएगा W W F, W W F द्वारा मनाया जाता है। तो उत्तर हो जाएगा विकल्प नंबर बी, ठीक है, याद रख लेना है। नेक्स्ट, राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण के पहले अध्यक्ष कौन थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जल्दी से लिखें। राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण के पहले अध्यक्ष कौन थे? Justice A E Naidu, justice Lokeshwar Singh, justice Markandey Katju या इनमें से कोई नहीं। तो जस्टिस लोकेश्वर सिंह, यानी जो विकल्प नंबर बी है वो इसका सही हो जाएगा। राष्ट्रीय हरित क्रांति हरित प्राधिकरण के जो प्रथम अध्यक्ष थे वो थे जस्टिस लोकेश्वर सिंह। सभी को याद रख लेना है, ठीक है। और आपको इसकी स्थापना हुई थी 2010 में, ठीक है। हाइड्रोपोनिक्स किससे संबंधित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट 23 नंबर का क्वेश्चन है, 30 इसमें प्रश्न लिए गए हैं, तो जल्दी बताओ हाइड्रोपोनिक्स किससे संबंधित है? तो पौधों की बहुत सी संस्कृति, पौधों की बहुत सी संस्कृति से संबंधित है हाइड्रोपोनिक्स। मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, याद रख लेना। और ये हमारा जो पर्यावरण का टेस्ट है वो निरंतर जारी रखेगा रहेगा, तो जरूर जुड़े सभी लोग, जितने भी भाई हैं वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करें। जवाई के जंगल किस प्रदेश में है? जल्दी से लिखो, जवाई के जंगल, जवाई के जो जंगल हैं वो कहां पर हैं, किस प्रदेश में हैं? सभी लोगों का उत्तर आया है राजस्थान, तो विकल्प नंबर ए इसका सही हो जाएगा। जवाई के जंगल हैं राजस्थान में, मोस्ट इंपॉर्टेंट, बहुत बढ़िया। निम्नलिखित में से क्या जलवायु परिवर्तन पर एक्शन प्लान का हिस्सा नहीं है? तो क्या नहीं है जलवायु परिवर्तन पर एक्शन का प्लान, एक्शन प्लान का हिस्सा? तो उत्तर हो जाएगा प्रदूषण नियंत्रण के लिए राष्ट्रीय मिशन, यानी कि जो विकल्प नंबर वी है वो सही होगा। ये जलवायु परिवर्तन पर एक्शन प्लान का हिस्सा नहीं है। अगला प्रश्न, तो एक और आपसे पूछा जाएगा दोस्तों कि जो ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी है इसने जो वर्ड ऑफ द ईयर चुना है तो वो चुना है जलवायु क्लाइमेट इमरजेंसी। 2019 का आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा कि ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने वर्ड ऑफ द ईयर किसे चुना है, तो आपको उत्तर बताना है क्लाइमेट इमरजेंसी, ठीक है। तो याद रख लेना है ये जलवायु से संबंधित। और ग्रीन इकोनॉमी किसके नेतृत्व में है, जल्दी से आपको बताना है। कुछ करंट के क्वेश्चन भी आपके जो है पूछ लिए जाएंगे आपसे, ठीक है, तो याद रख लेना। जैसे आपसे पूछा जाएगा 5 जून को पर्यावरण दिवस मनाया जाता है और पर्यावरण दिवस 2019 की जो थीम थी वो क्या थी, तो आपका उत्तर होना चाहिए वायु प्रदूषण। इस प्रकार से करंट अफेयर्स के भी कुछ क्वेश्चन आपसे पूछ लिए जाएंगे, तो करंट अफेयर्स के जो भी आपके बनते हैं पर्यावरण से संबंधित वो भी आपको याद रख लेनी है, ठीक है। ग्रीन इकोनॉमी किसके नेतृत्व में है, तो यूनाइटेड नेशंस Environment प्रोग्राम, यानी कि जो विकल्प नंबर बी है वो इसका सही हो जाएगा। ग्रीन इकोनॉमी इसके नेतृत्व में है।
अगला प्रश्न है, पर्यावरण अधिनियम 1986 के अंतर्गत कार्य करते हुए भारत सरकार ने किस प्रदेश में सर्वाधिक पर्यावरण संवेदनशील जगहों की खोज की है? तो किस प्रदेश में की है? चार विकल्प हैं। उत्तर हो जाएगा महाराष्ट्र। महाराष्ट्र यानी कि जो विकल्प नंबर ए है वो इसका सही हो जाएगा। यहां पर सर्वाधिक संवेदनशील जगहों की खोज की है, तो आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा, विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य किस प्रदेश में है? जल्दी से बताना है। उत्तर प्रदेश, बिहार, बंगाल, पश्चिम बंगाल। इस सारे के सारे क्वेश्चन आपको करवाए जाएंगे। मध्य प्रदेश के पूरे अभ्यारण्य, वनों से संबंधित पूरी जानकारी आपको दी जाएगी, पर्यावरण से संबंधित मध्य प्रदेश का वो भी दिया जाएगा। तो जुड़े रहें, बस वीडियो को लाइक और शेयर करते रहें। विक्रमशिला गंगा डॉल्फिन अभ्यारण्य किस प्रदेश में है? तो इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों बिहार। बिहार का एक प्रश्न और पूछा जाता है कि बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है, हमेशा आता है, तो आपको पता होगा कोसी नदी को कहा जाता है बिहार का शोक। और हाल ही में जो है बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हैं, तो आपको याद रख लेना है वर्तमान में। और निम्नलिखित में से प्रोटोकॉल में से कौन सा एक्सेस और बेनिफिट शेयरिंग तंत्र से संबंधित है? तो ये चार विकल्प हैं, आपको बताना है। एक्सेस और बेनिफिट शेयरिंग एबीएस तंत्र से संबंधित है, तो कौन सा ऐसा प्रोटोकॉल है? तो वो प्रोटोकॉल है दोस्तों नागोया प्रोटोकॉल, यानी कि जो विकल्प नंबर बी है वो इसका सही हो जाएगा। ठीक है, नागोया प्रोटोकॉल एक्सेस और बेनिफिट शेयरिंग तंत्र से संबंधित है। यह जो है 29 अक्टूबर 2010 को हस्ताक्षरित हुआ था नागोया प्रोटोकॉल। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों का संकलन और आप तक प्रेषित करने का एक इरादा आप तक 30 में से 30 ये टारगेट है हमारा जो है वर्ग तीन के एग्जाम का, तो सभी लोग जुड़े रहें। किस शहर को टाइगर गेटवे ऑफ इंडिया कहा जाता है? तो उत्तर हो जाएगा दोस्तों नागपुर, यानी कि जो विकल्प नंबर बी है वो इसका सही है। ठीक है, किस शहर को tiger gateway of India most important है, तो आपको याद रख लेना नागपुर। और नागपुर कहाँ है? तो ये महाराष्ट्र में है, तो सभी को याद रख लेना है। यहां पर हमारे 30 प्रश्न कंप्लीट होते हैं। अब आपकी जिम्मेदारी है कि आपको वीडियो को लाइक करके शेयर अवश्य करना, अपने मित्रों तक पहुंचाना है। नेक्स्ट जो वीडियो होगा वो जल्द ही आप तक प्रेषित किया जाएगा। ठीक है, सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें। ठीक है, आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो जल्द ही आप तक पहुंचेगा सेकंड पार्ट।